सो फाइनली आज के इस वीडियो में बात करने वाले गवर्नमेंट के तीन अलग अलग इंटर्नशिप प्रोग्राम के बारे में, जिसके लिए आप लोग ThroughOut The Year यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। मतलब साल के किसी भी महीने में आप लोग इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको इन सारे इंटर्नशिप प्रोग्राम में स्टाइपेंड के साथ साथ यहाँ पर एक सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड की जाती है। तो एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले बात करने वाले हैं हम लोग यहाँ पर department for promotion of industry and internal trade internship programme के बारे में, जिसके अंदर आप सभी जब जाइएगा, लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है। यहाँ पर सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं, the internship scheme will be remain open throughout the year. तो यहाँ पर इन्होंने भी साफ साफ मेंशन कर रखा है ThroughOut The Year ये इंटर्नशिप स्कीम यहाँ पर ओपन होती है। अब बात करते हैं कितने मंथ की इंटर्नशिप होती है, तो ये आप पे डिपेंड करता है कि अगर आप यहाँ पर वन मंथ की इंटर्नशिप करना चाहते हैं, दो मंथ की करना चाहते हैं या फिर थ्री मंथ की यहाँ पर करना चाहते हैं। तो मिनिमम वन मंथ की इंटर्नशिप होती है शॉर्ट ड्यूरेशन की, और मैक्सिमम थ्री मंथ की इंटर्नशिप के लिए आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बात करें कौन कौन से लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ग्रेजुएशन से लेकर के पोस्ट ग्रेजुएशन के स्टूडेंट, इसी के साथ रिसर्च फेलो भी इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिनका डोमेन यहाँ पर इंजीनियरिंग होने वाला है, मैनेजमेंट होने वाला है, लॉ होने वाला है, इकोनॉमिक्स होने वाली है, फाइनेंस होने वाला है, कंप्यूटर्स होने वाला है और इसी के साथ लास्ट में लाइब्रेरी मैनेजमेंट होने वाला है। सो फाइनली यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूं, जैसे आप इंटर्नशिप को कंप्लीट कर लेंगे, after completing internship student will be awarded an experience certificate. आपको यहाँ पर एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड की जाएगी। इसी के साथ यहाँ पर स्टाइपेंड की अगर बात करें तो आप सभी को रुपीज़ टेन थाउजेंड पर मंथ यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। अगर आप एक मंथ के लिए इंटर्नशिप करते हैं तो आपको दस हज़ार प्रोवाइड की जाएगी। इसी तरह अगर आप लोग थ्री मंथ के इंटर्नशिप को यहाँ पर अप्लाई करेंगे, फिर तीन मंथ के इंटर्नशिप को करेंगे तो आपको यहाँ पर तीस हज़ार तक की स्टाइपेंड प्रोवाइड किए जाएंगे और एक एक्सपीरियंस वैल्यूएबल सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। इसी के साथ कुछ और इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप सभी को प्रोवाइड की गई, जिसे आप लोग एक बार जाकर के देख सकते हैं। लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है। बात करते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है। सिंपली अप्लाई करने के लिए क्या करना है, आप सभी को click here to apply internship scheme में जाकर के आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे एक न्यू पेज खुलकर सामने आएगा, जिसके अंदर आपको सारे डिटेल्स अपने फिल करनी होगी। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आप लोग अपने यहाँ पर हाई स्कूल की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डालिएगा, फिर इंटरमीडिएट की डालिएगा, ग्रेजुएशन के डालिएगा, पोस्ट ग्रेजुएशन के डालिएगा। तो जो भी आप लोग यहाँ पर एजुकेशन डिटेल्स डालेंगे सब में आपको पासिंग ऑफ ईयर यहाँ पर डालनी होगी, इंस्टीट्यूट का नाम डालना होगा, कितने मार्क्स आपने ऑब्टेन किया उसके बारे में आपको फिल करनी होगी। इसी के साथ फिर आपको गेट वेरिफिकेशन कोड के इस बटन पे जाकर के क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे एक वेरिफिकेशन कोड आपके मेल या फिर आपके मोबाइल नंबर पर प्रोवाइड की जाएगी। उसके बाद आप लोग यहाँ पर इस इंटर्नशिप के लिए अपने एप्लीकेशन को सबमिट कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप सभी को बता दूँ, स्टार्ट डेट और टाइम ऑफ इंटर्नशिप आपको यहाँ पर चूज करनी होगी कि आप लोग यहाँ पर एक मंथ के लिए करना चाहते हैं, दो मंथ के लिए करना चाहते हैं या फिर तीन मंथ के लिए करना चाहते हैं। तो कुछ इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए।
सो फाइनली अब बात करते हैं दूसरे internship प्रोग्राम के लिए जो कि SECI की होने वाली है, solar energy corporation of India limited की तरफ से निकलकर सामने आ रही है। लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है। ये internship भी यहाँ पर ThroughOut The Year open होती है, लेकिन यहाँ पर कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं, जैसे कि हर मंथ के आप लोग सिर्फ और सिर्फ एक तारीख से लेकर के दस तारीख के बीच ही यहाँ पर internship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओपन ये internship जनवरी से लेकर के दिसंबर के बीच हो जाती है, मतलब साल भर रहती है, लेकिन हर एक मंथ के सिर्फ और सिर्फ एक से लेकर के दस तारीख के बीच ही आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग यहाँ पर SECI internship policy पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा, एज ए रिजल्ट एक न्यू पेज में आप लोग पहुंच जाइएगा, जहां पर इस internship प्रोग्राम के बारे में आपसे सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाएगी। कोई भी स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकता है, ऐसी कोई भी क्राइटेरिया नहीं है। इसी के साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर आपने इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन कर रखा है, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है, पीएचडी कर रखा है, एचआर, फाइनेंस, IT के फील्ड के स्टूडेंट है, तो आप सभी यहाँ पर एलिजिबल होने वाले हैं, आप सभी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ड्यूरेशन की अगर बात करें तो the internship will be on paid basis for a minimum period of three month and maximum period of six month. ये यहाँ पर पेड बेसिस की होने वाली है, मतलब आपको यहाँ पर स्टाइपेंड भी प्रोवाइड किए जाएंगे, जिसमें कि आप लोग तीन मंथ के लिए भी कर सकते हैं या फिर मैक्सिमम सिक्स मंथ के लिए भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। कितना आपको स्टाइपेंड प्रोवाइड की जाएगी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं amount of rupees five thousand shall be paid as a stipend to all. यहाँ पर आप सभी को पाँच हज़ार रुपीज़ तक के स्टाइपेंड भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। इसी के साथ इस internship प्रोग्राम को कंप्लीट करने के बाद आप सभी को एक कंप्लीशन ऑफ सर्टिफिकेट यहाँ पर भी प्रोवाइड की जाएगी और भी बहुत सारी टर्म्स एंड कंडीशन दी गई है, आप सभी एक बार जाकर के चेकआउट कर लीजिएगा। लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है। एक बात आप सभी को बता दूं, किसी भी internship पे अप्लाई करने के लिए आपको एक भी रुपये खर्च नहीं करनी है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होने वाला है। अब बात करते हैं यहाँ पर सोलर एनर्जी कॉर्पोरेशन internship के लिए आपको अप्लाई कैसे करना है। तो इसी पेज पर आपको रजिस्टर का एक बटन दिख जाएगा जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे एज अ रिजल्ट एक न्यू पेज खुलकर सामने आएगा, जहां पर आपको internship फॉर्म को फिलअप करना होगा, जिसमें कि नॉर्मल डिटेल्स सारे आपको फिल करनी होगी, जिसमें आपको अपने सीवी को भी यहाँ पर अपलोड करना होगा और डिजायर्ड internship पीरियड को आपको मेंशन करना होगा। अगर आप लोग एक मंथ के लिए करना चाहते हैं तो स्टार्ट डेट और एंड डेट आप लोगों को यहाँ पर फिल करनी होगी। तीन मंथ के लिए करना चाहते हैं तो इस टाइप से आपको स्टार्ट डेट और एंड डेट यहाँ पर फिल करनी होगी। लेकिन यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस आपको दिए गए हैं, जिसे देखने के बाद ही, जिसे एक बार पढ़ने के बाद ही आप लोग इस फॉर्म को फिलअप कीजिएगा। तो यहाँ पर कुछ इसी तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के बाद आपको सबमिट करना है। आगे की जो भी इन्फॉर्मेशन होगी उसे भी आप लोगों को यहाँ पर फिल करके सबमिट कर देना है। अगर आप सेलेक्ट हो जाएंगे किसी भी internship के लिए तो आप सभी को यहाँ पर मेल के थ्रू internship में अगर आप सेलेक्ट होते हो तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। इसी के साथ आप बात करते हैं यहाँ पर लास्ट internship प्रोग्राम के बारे में, जो कि niti aayog की तरफ से निकलकर सामने आ रही है। यहाँ पर भी कोई भी स्टूडेंट एलिजिबल होने वाले, अगर आप लोग अंडर ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, रिसर्च फेलो है, आप सभी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ये internship प्रोग्राम भी ThroughOut The Year यहाँ पर ओपन होती है, लेकिन यहाँ पर भी सेम टर्म्स एंड कंडीशन होती है, हर मंथ के एक से लेकर के दस तारीख के बीच ही आप लोग यहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको कहाँ पर मिलेगी, तो डाउनलोड गाइडलाइंस में जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस आपको यहाँ पर दिया जाएगा जिसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाएगी। यहाँ पर भी आपको एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा इस इंटर्नशिप को कंप्लीट करने के बाद। सो फाइनली इस इंटर्नशिप की सबसे अच्छी बात है यहाँ पर जो भी एरियाज अवेलेबल होते हैं इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए लगभग 26 अलग अलग एरियाज है जिसके अंदर आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करते टाइम आप लोग अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पर चूज कर सकते हैं जिस भी एरियाज में आप लोग इंटर्नशिप यहाँ पर करना चाहते हैं। अगर इंटर्नशिप की पीरियड की बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं the period of internship shall be at least six weeks but not exceeding six month. यहाँ पर सिक्स वीक्स से लेकर के सिक्स मंथ तक की आपकी इंटर्नशिप आपको प्रोवाइड की जाती है। इसी के साथ और भी कई सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई है, एक बार जाकर के आप लोग अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। अब बात करते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है, तो सिंपली इसी पेज पर आपको अप्लाई here का एक बटन दिख जाएगा, एक टेक्स्ट दिख जाएगा जिस पर आपको क्लिक करना है। लेकिन नीति आयोग की इंटर्नशिप में अप्लाइंग प्रोसेस थोड़ा सा अलग होता है। आपको यहाँ पर फिर से अप्लाई ऑनलाइन पर जाकर के क्लिक करना है, फिर जाकर के ये पेज खुल कर आएगा जिसके अंदर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन फिल करनी होगी। तो इसके ऊपर मैंने एक कंप्लीट वीडियो बना रखा है, एक बार जाकर के जरूर देखिएगा, आप लोग को ThroughOut The Year ये वीडियोस काम आने वाली है। तो लिंक में वीडियोस मैंने प्रोवाइड कर रखा है जिसे देख करके आप लोग इसके फॉर्म को भी बहुत अच्छे तरीके से फिल कर सकते हैं और इंटर्नशिप में सेलेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि साल में सिर्फ और सिर्फ एक ही बार आप लोग नीति आयोग के इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं यहाँ पर आ, कैसे आपको अप्लाई करना है। तो सारी इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद आपको यहाँ पर यहाँ पर देखना होगा सीनियर सेकेंडरी एजुकेशन आपको फिल करनी होगी। यहाँ पर आपको टेंथ की यहाँ पर एजुकेशनल डिटेल्स फिल करने की जरूरत नहीं है। स्टार्टिंग फ्रॉम ट्वेल्थ होने वाला है, मतलब ट्वेल्थ के बाद ट्वेल्थ का इन्फॉर्मेशन आपको डालना है, उसके बाद आपको यहाँ पर ग्रेजुएशन की डालनी है, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन की डालनी है, फिर अगर आपने रिसर्च कर रखा है, पीएचडी कर रखा है तो उसके लिए भी आप लोग यहाँ पर फिल कर सकते हैं। एरिया ऑफ इंटरेस्ट में आपको चूज करना होगा ट्वेंटी अलग अलग एरियाज में किस एरियाज में आप लोग इंटर्नशिप को करना चाहते हैं। उसके बाद प्रीव्यू कर लीजिएगा, कुछ और यहाँ पर प्रोसेस होती है, इसलिए रिकमेंड करूंगा एक बार उस वीडियो को जाकर के जरूर देखिएगा जिसके लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है। तो फाइनली कुछ इसी तरीके से आप लोग ThroughOut The Year इन अलग अलग इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आपको अच्छी खासी स्टाइपेंड के साथ साथ एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड की जाएगी।